नमस्कार दोस्तों, आज भारत के रेसलर ravi kumar dahiya के द्वारा जो किया गया है, मैं समझता हूं कि पूरे Olympics गेम में अभी तक का सबसे बड़ा टर्न अराउंड है। क्योंकि मैं आपको बता दूं, रेसलिंग के अंदर आपको पता होगा जो टोटल पूरा समय होता है गेम का वो होता है 6 मिनट का, तीन-तीन मिनट में इसको बांटा जाता है दो राउंड में। तो हुआ क्या था कि जो हमारे प्लेयर थे ravi kumar dahiya, वो यहां पर पिछड़ रहे थे 9-2 से। जी हां, जो ओपोनेंट है कजाकिस्तान के रेसलर थे, उनका 9 पॉइंट हो चुका था और ravi kumar dahiya का सिर्फ 2 पॉइंट बचा था। और ये आखिरी का 1 मिनट बचा था, ऐसा लग रहा था कि it is almost impossible कि हमारे जो Ravi Dahiya है वो जीत सकते हैं। लेकिन आखिरी के 30 सेकंड में जो उन्होंने कारनामा किया है, जो मैं आपको आगे बताऊंगा, उसमें बेसिकली वो जीत गए, जीत गए हैं Win by Fall. Wrestling के अंदर जो सबसे बड़ी जीत होती है उसको कहा जाता है Win by Fall. इसके बारे में हम चर्चा करेंगे। और यहां पर आप देख सकते हो कि इसकी वजह से सिल्वर पक्का हो गया है हमारे पास, क्योंकि ये पूरा सेमीफाइनल का मैच था और इसके अंदर उन्होंने जो सिल्वर है वो पक्का कर लिया और अगला वो मैच जीतेंगे तो हमारे पास गोल्ड आ जाएगा। मैं आपको बता दूं कि ये जो पूरी कैटेगरी है it is free style wrestling 57 KG की कैटेगरी है। रेसलिंग में क्या होता है, दो तरीके से बांटा जाता है, एक होता है फ्री स्टाइल, दूसरा होता है ग्रीको रोमन। फ्री स्टाइल में क्या होता है कि आप ओपोनेंट के किसी भी बॉडी, जैसे कि, अ, आप पैर को भी पकड़ के उसको गिरा सकते हो, कहीं पर भी आप बॉडी पार्ट को पकड़ सकते हो और, और सामने वाले ओपोनेंट को गिरा सकते हैं। जो ग्रीको रोमन स्टाइल होता है वहां पर क्या होता है, जो कमर होता है उसके ऊपर वाले पार्ट को ही आपको पकड़ के सामने वाले ओपोनेंट को गिराना है। लेकिन ज्यादातर हमारे देश में फ्री स्टाइल ही खेला जाता है अगर आप देखोगे तो। तो ये हम 57 केजी कैटेगरी की बात कर रहे हैं, जो कि आज सुबह से टोटल 3 मैच उन्होंने खेला। सबसे पहले प्री क्वार्टर फाइनल में टेक्निकल सुपीरियरिटी से वो जीत गए और आप देख सकते हो यहां पर टेक्निकल सुपीरियरिटी काफी बड़ा डिफरेंस हो गया था, मैं आपको आगे बताऊंगा इसके बारे में भी। फिर यहां पर क्वार्टर फाइनल में अगेन वो टेक्निकल सुपीरियरिटी से जीत गए और अभी जस्ट कुछ देर पहले यहां पर सेमीफाइनल हुआ है और यहां पर अगर आप ध्यान से देखिए रवि कुमार का जो स्कोर है it is 7 और जो कजाकिस्तान के ओपोनेंट हैं सनेव, उनका अगर आप स्कोर देखिए तो it is 9। तो यहां पर स्कोर तो इनका ज्यादा है, लेकिन जैसा मैंने बताया कि जो ravi kumar dahiya हैं उन्होंने आखिरी मोमेंट पर, मतलब मुश्किल से I think शायद 5 सेकंड बचा था, तब उन्होंने Win by Fall कर लिया और इसकी वजह से वो जीत गए हैं और यहां पर हमारा सिल्वर पक्का हो गया। देखिए इसके बारे में मैं आपको आगे बताऊंगा, लेकिन थोड़ा सा आपको स्टोरी बता देता हूं किस तरह से जब मैच स्टार्ट हुआ तो दोनों प्लेयर काफी डिफेंसिव थे, कोई बहुत ज्यादा एग्रेसिव स्टैंड नहीं ले रहा था। और जो पहला राउंड खत्म हुआ 3 मिनट का, उसमें दोनों के पास 1-1 का स्कोर था। आगे चलकर क्या होता है कि अगले राउंड में यहां पर जो कजाकिस्तान के रेसलर हैं सनेव, उन्होंने क्या किया, ravi kumar dahiya का एंकल पकड़ लिया और इसको कहा जाता है, फिर वहां पर जो मूव चलते हैं उसको कहा जाता है फिटल मूव। और ये, ये आप देख पाओगे इस तरह से, ये एंकल है ना, ये एंकल पकड़ के क्या होता है, रोल किया जाता है, इसको कई बार घुमा दिया जाता है। तो जितनी बार आप इसको रोल करोगे हर रोल पर आपको 2 पॉइंट मिलेगा। और इस तरह करते करते जो सनेव हैं उन्होंने यहां पर 4 बार उनको रोल कर दिया और 8 पॉइंट यहां पर अर्जित कर लिया। और मैंने आपको क्या बताया कि इसके पहले दोनों का स्कोर 1-1 था। अब आप खुद सोच के देखो, 8 प्लस 9, 9 और 1 का ये पूरा स्कोर हो गया। आगे चलकर ravi kumar dahiya ने एक और स्कोर कर लिया तो टोटल स्कोर बचा 9-2। अब ये 1 मिनट बचा था। अब आप जस्ट इमेजिन करो, नाइन टू का स्कोर हो, हो चुका है, सेवन पॉइंट की लीड है यहां पर कजाकिस्तान के रेसलर के पास। और ये इम्पॉसिबल था, मुझे भी लग रहा था पता नहीं शायद अब तो कुछ हो ही नहीं सकता, लेकिन आखिरी के एक मिनट में बहुत कुछ हो जाता है। यहां पर जिस प्रकार का कमबैक किया, यहां पर सबसे पहले क्या किया कि उनको जो कजाकिस्तान के रेसलर हैं उनको मैट के बाहर किया और यहां पर अब स्कोर हो गया फाइव नाइन का, मतलब अब जो डेफिसिट है दोनों के बीच में वो चार पॉइंट की बची। अभी भी हम चार पॉइंट से पीछे चल रहे हैं और अब समय हमारे पास बचा है थर्टी सेकंड का। अब इस तीस सेकंड में डू और डाई वाला सिचुएशन था और इसी समय यहां पर जो Ravi Dahiya है उन्होंने विन बाई, ये जो पूरा बाउट है, जो पूरा मैच है, उसको बाई फॉल जीत लिया है। अब आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि ये बाई फॉल विनिंग क्या होती है। देखिए जो रेसलर रेसलिंग होता है उसमें कई प्रकार से विन किया जा सकता है। मेनली दो तीन तरह के मैं चीजों के बारे में आपसे डिस्कस करूंगा। सबसे पहले तो हम ये देख लेते हैं इसी के बारे में, ये जो Win by Fall है। देखिए जो रेसलिंग में सबसे बड़ी जो जीत होती है, जो एक रेसलर होता है वो हमेशा यही चाहता है कि जब वो मैच जीते तो उसको Win by Fall के माध्यम से जीते, ये सबसे बड़ी जीत होती है। इसमें क्या किया जाता है, जो ओपोनेंट होता है उसको फॉल कर दिया जाता है, मतलब खड़े खड़े आप उसको नीचे यहां पर गिरा देते हो, इसको पिन भी कहते हैं, पिन यहां पर। और एक रेसलर क्या होता है, जो ओपोनेंट होता है उसके दोनों कंधों को पकड़ के एक प्रकार से आप कह सकते हो कि नीचे जो मैट होता है उसको टच कराने की कोशिश करता है। ये आप देख पाओगे, ये आपका सपोज अटैकर है रेड कलर में और ब्लू कलर में यहां पर डिफेंडर है। ये ब्लू कलर में हार जाएगा क्योंकि ये जो आप दोनों कंधा देख रहे हो ब्लू कलर वाले ओपोनेंट का, ये दोनों क्या है कि मैट के नीचे सटाना है यहां पर, और जैसे ही ये दोनों कंधा मैट के नीचे आएगा वैसे ही ये ब्लू कलर वाला जो प्लेयर है वो यहां पर हार जाएगा। और इसी पर्टिकुलर सिचुएशन को, ये जो पोजीशन है, इसको कहा जाता है Win by Fall. ध्यान रखिएगा, अगर ये प्लेयर उल्टा होता है यहां पर, ठीक है, इसका बैक इधर होता तब उसको Win by Fall नहीं कहते हैं, उसमें जस्ट दो पॉइंट मिलता। लेकिन इस तरह की जो कहते हैं ना पटकनी देना और इस तरह से पूरा एकदम चित कर देना जिसको हम कहते हैं रेसलिंग में, वो ये सिचुएशन होती है। और यहां पर जो रेफरी होता है, जो जो देख रहा होता है सब कुछ, सीटी बजा रहा होता है, वो चेक करता है कि क्या ये जो Win by Fall है, क्या ये स्ट्रांगली होल्ड हुआ है कि नहीं। तो मुश्किल से आप कह सकते हो एक या दो सेकंड तक इस पोजीशन में उसको करना होता है कि दोनों उसका कंधा जो है अच्छे से होल्ड किया रहा है, मैट पर टच हो, और इस सिचुएशन में यहां पर जीत दे देती जाती है। और इस तरह का कुछ मैंने स्क्रीनशॉट लिया, आप देख सकते हो कि ये ब्लू कलर में हमारे ravi kumar dahiya हैं और ये ये जो येलो कलर आप देख रहे हो ये आपके कजाकिस्तान के ओपोनेंट प्लेयर हैं, रेसलर हैं। और ये आप देख पाओगे इस तरह खड़े खड़े यहां पर आप देखिए पुश किया, ये पुश करते करते और आप नेक्स्ट वाले में देखो इस तरह गिराया है और पूरी तरह से एक प्रकार से आप कह सकते हो सामने से यहां पर चित दे दिया, और इसी को हम कहते हैं Win by Fall. और यहां पर हम जीत गए। और जैसा मैंने आपको बताया था कि ये आप देख सकते हो सेवन का स्कोर था और इनका नाइन का स्कोर था, उसके बावजूद भी हमें जीत मिल गई। क्योंकि डजेंट मैटर अगर हमारा यहां दो का भी स्कोर होता और इनका नाइन का होता, डजेंट मैटर, अगर हमने उसको Win by Fall कर दिया तो सिंपली हम यहां पर जीत डिक्लेयर कर दिए जाते हैं। अब इसमें एक और एडवांटेज क्या हुआ था हमारे पास ravi kumar dahiya के पास, कि जब फाइव फाइव नाइन का स्कोर हुआ था तो इस समय कजाकिस्तान के प्लेयर पर चोट लग गई थी यहां पर कुछ, और एक साइकोलॉजिकल एडवांटेज होता है मैं कह सकता हूं, और उसका पूरा फायदा लेते हुए बहुत ही बेहतरीन प्रदर्शन, मैं मतलब मैं तो एकदम देख के कुछ देर तक मतलब शौक में रह गया था कि ये हो कैसे सकता है, it is impossible almost, और ऐसा करके दिखाया। देखिए एक तो ये Win by Fall होता है, अगर दूसरे अगर हम विनिंग की बात करें तो एक होता है टेक्निकल सुपीरियरिटी, ये दूसरे नंबर पर आता है। इसमें बेसिकली क्या है, दोनों ओपोनेंट के बीच में जो स्कोर है वो आपका अगर 10 पॉइंट का डिफरेंस हो गया तो बेसिकली इसको टेक्निकल सुपीरियरिटी से जीत दे दी जाती है। अब जस्ट इमेजिन करिए Ravi Dahiya के केस में क्या हुआ था, 9-1 का स्कोर हो गया था, 8 पॉइंट की लीड ले रखी थी, जस्ट एक और अगर रोल कर दिया होता तो यहां पर Ravi Dahiya हार जाते और बहुत बड़ी यहां पर आप कह सकते हो कि हमें हार देखने को मिलती। लेकिन जो टेक्निकल सुपीरियरिटी तो छोड़िए, यहां पर Win by Fall से हम जीते हैं। और एक आखिरी होता है यहां पर जिसको हम कहते हैं विन बाय डिसीजन। इसमें क्या है कि दोनों, दोनों जो है ना तो टेक्निकल सुपीरियरिटी से जीते ना तो Win by Fall से जीते, दोनों के स्कोर जिसका ज्यादा होगा, तो सपोज एक का स्कोर 9 है दूसरे का 8 है तो 9 वाला जीत दे दिया। लेकिन अगर सपोज जिस 9 9 दोनों का एक इक्वल है, इस केस में क्या होता है कि जिसने आखिरी वाला पॉइंट लिया था वो यहां पर विनर डिक्लेयर कर दिया जाता है। तो ये भी चीज है, इसमें आपको ध्यान रखना है। तो बड़ा ही मजा आया ये वाला पूरा जो बाउट है, I am sure कि आप में से कई लोगों ने देखा होगा और कई लोग मुझसे लगातार तुरंत मैसेज आ गया मेरे पास कि ये Win by Fall क्या होता है, और इसीलिए मैंने सोचा कि मुझे डेफिनेटली इसके ऊपर बनाना चाहिए वीडियो। और जाने से पहले एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन आपके लिए, क्या आप बता सकते हो पूरे विश्व भर में कौन सा ऐसा शहर है जहां पर दोनों समर एंड विंटर Olympics जो है अवार्ड किया गया है, मतलब दोनों ही कंडक्ट कराए गए हैं, कराए जा रहे हैं। तो इसका जो राइट आंसर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो आपको मिलेगा ही। अगर आप इंस्टा पे नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। और मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। बाकी अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर भी आप मुझसे जुड़ सकते हैं। और अगर आप studyiq को सपोर्ट करना चाहते हैं तो वीडियो के नीचे जहां पर ज्वाइन का बटन दिख रहा होगा, बहुत ही कम दाम पर आप हमें सपोर्ट कर सकते हैं। सो आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.